Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बहुत ही प्यारा सा आइडिया बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने कपड़ा लिया है, इसका प्रिंट मुझे कुछ खास लगा नहीं था, तो अब मैंने सोचा इसका कुछ बना ही लिया जाए, क्योंकि मैं लाई तो थी सूट वगैरह के लिए, लेकिन फिर बाद में मुझे इसका जो कलर वगैरह है वो बिल्कुल भी नहीं भाया। तो मैं मेरा ये जो पीस है ऐसे ही पड़ा हुआ है और इसमें से पहले भी मैं कुछ बना चुकी हूँ। अब इसमें से फिर से मैं कुछ बना रही हूँ और आप लोगों के साथ शेयर भी कर रही हूँ। अब चलिए बताती हूँ अब इसमें से हम क्या बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें इसको चार लर इस तरीके से फोल्ड कर लेना है पहले। तो हमें ज़्यादा कपड़ा की ज़रूरत नहीं है, केवल एक मीटर कपड़ा चाहिए। तो और या फिर आप ज़रूरी नहीं है कि कपड़ा ही हो ऐसा, आप कोई भी टी शर्ट वगैरह या फिर शर्ट ले सकते हो, मतलब कि कॉटन का सा कपड़ा हो आप वो कपड़ा ले सकते हो, दुपट्टा ले सकते हो, सूट ले सकते हो, लेकिन जो आप यूज करो वो कॉटन का होना चाहिए। अब देखिए मैंने इसको जितना मुझे चाहिए था अंदाजे से मैंने ले लिया है, तो नापा नहीं है, अभी आप लोग को नाप बता दूंगी कि मैंने ये कितना लिया है। अब देखिए मैं इसको पहले सीधा करके तय बना लेती हूँ। इस तरीके से मैंने इसको सीधा करके चार लर करके फोल्ड कर लिया है। अब ये हमारा चार लर पीस है। अब इसकी जो लंबाई और चौड़ाई दोनों ही बराबर हैं, मतलब कि 20-20 इंच की दोनों तरफ से लंबाई और चौड़ाई है। अब इसको हमें फिर से फोल्ड करना है इस तरीके से, एक बार ऐसे और एक बार ऐसे। अब ये आठ लर हो गया टोटल। अब ऐसे फोल्ड करने के बाद में हमारा जो बंद हिस्सा है वहाँ से हमें निशान लगाना है इसमें साढ़े पाँच इंच का। तो यहाँ से मैं साढ़े पाँच इंच का निशान लगा दूंगी और दूसरी साइड से भी हमें साढ़े पाँच इंच का निशान लगा देना है, दोनों तरफ से बराबर। अब आप थोड़ा सा ध्यान से देखते चलना बस, क्योंकि हमें ज़्यादा कट नहीं लगाने, इसमें केवल दो कट लगाने हैं। अब देखिए यहाँ से हमने दो इंच लेते हुए नीचे से इस तरीके से तिरछा निशान लगाया, दूसरी तरफ से भी दो इंच लेते हुए तिरछा निशान लगा दिया और इसे हमने कट कर दिया। आधा इंच जो हमने साढ़े पाँच इंच का निशान लगाया था उससे आधा इंच नीचे लेते हुए मैंने कट किया है, क्योंकि सिलाई आ जाएगी तो वो साढ़े पाँच इंच का ही हो जाएगा। अब ये कुछ इस तरीके का पार्ट बन जाएगा आपका। <clears throat> अब देखिए इस तरीके से बनने के बाद में जो बंद साइड है ना वहां से आपको छोड़ते हुए और पूरे में आपको सिलाई लगा लेनी है। तो पहले मैं इसको आलपिन से टक कर देती हूँ ताकि जो सिलाई है ना हमारी एक ही बार में आसानी से लग जाती है, बार बार पे हमें सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं हमेशा आलपिन से ही करती हूँ सिलाई अपनी, क्योंकि आलपिन लगाने के बाद में ना बेधड़क हम अपनी सीधी सिलाई लगा सकती हैं, बार बार पे हमें कपड़ा को सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब मैंने थोड़ा सा पार्ट चार पाँच इंच करीब का छोड़ते हुए जहाँ से अच्छा पार्ट है बंद वाला, वहाँ से चार पाँच इंच छोड़ते हुए और पूरे में हमें सिलाई लगा देनी है। जैसे जैसे हमारा पीस है ये, वैसे वैसे हमें घुमाते हुए सिलाई को लगाते जाना है। तो देखिए इस तरीके से जैसे जैसे हमारी सिलाई लगी हुई है वैसे वैसे मैं इस <laughs> कटिंग लगी हुई है वैसे वैसे मैं इसमें सिलाई लगाती जा रही हूँ। तो ये हमारी सिलाई इस तरीके से लग जाएगी कुछ। और जो हमारा हमने जो चार पाँच इंच का हिस्सा छोड़ा हुआ है, जो बंद पार्ट है, वहाँ से ही हमें इसको अब फिर सीधा करना है। तो पहले हमें ऐसे ही डायरेक्ट सीधा नहीं करना है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ से थोड़ा सा पार्ट हमने छोड़ा है। अब सारी आलपिनों को हमें निकाल देना है। और यहाँ से जो कोने हैं ना, वहाँ से हमें कट्स लगा देनी है चारों कोनों पर, नहीं तो ये बिल्कुल भी सीधा नहीं हो पाएगा। तो जहाँ तक सिलाई है ना, सिलाई को नहीं कट करना है, सिलाई से पहले ही आपको एक पॉइंट छोड़ते हुए और इसको कट करते हुए और फिर इस तरीके से सीधा कर देना है। आपको कोने निकालते हुए सीधा करना है, सारे के सारे जो भी जितने भी कोने हैं इसमें अच्छी तरीके से इसको सेट करते हुए कोने निकाल देने हैं। अच्छी तरीके से निकल जाएंगे, आप उंगली की सहायता से निकाल लीजिएगा। तो देखिए ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा पार्ट। अब फिर से हमें एक सिलाई और लगा देनी है पूरे पर। तो इस पर ज़्यादा सिलाई वगैरह लगाने की आपको दिक्कत नहीं करनी है, केवल आपको इसमें दो सिलाई लगानी है। एक सिलाई तो हमने पहले लगा दी पूरे पर और ये दूसरी सिलाई अब हमारी लग जाएगी। अब देखिए छोटा सा मैंने इस तरीके से कोई भी स्ट्रिप आप ले सकते हो, इसमें लगा दीजिए ताकि ये हैंग करने के काम में आ जाए। आप इसे कहीं भी किचन के किवाड़ वगैरह के पीछे हैंग कर सकते हो। अब ये हमारा रोटी कवर बनके रेडी हो चुका है, फुल रोटी कवर। तो आप इसे इस तरीके से किसी भी डिब्बे में, ज़रूरी नहीं है ऐसा ही हो डिब्बा, कोई भी आप डिब्बे में रोटी रखते हो इस तरीके से इसे रखिए और देखिए नीचे से लेकर ऊपर तक सारी रोटी आपकी अच्छी तरीके से कवर हो जाएंगी। तो अभी मैं इसमें रोटी कवर करके नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि अभी इसे मुझे वॉश करना है, इसीलिए। Bye bye.